Hello everyone, I hope you all are fine at your home. So बच्चों, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने DISCOVERY OF ELECTRONS के इलेक्ट्रॉन हमने देखी थी, राइट? और उसके अंदर क्या जाना था हम लोगों ने, कैथोड रे एक्सपेरिमेंट, यानी कि कैथोड रे एक्सपेरिमेंट किया था और इसको आप डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट भी बोलते थे, है ना। आज हम बात करेंगे, अ, इलेक्ट्रॉन के, अ, PROTON के DISCOVERY के बारे में ऑब्वियसली। अ, लेकिन जो इलेक्ट्रॉन था, देखो जो इलेक्ट्रॉन का जो हमारा देखो क्या निकल के आया था, चार्ज हम लोगों ने देखा था। तो जो इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज आया था वो कितना था बच्चे, 1.6 into ten raise to the power minus nineteen coulomb था, राइट। और जो मास हम लोगों ने डिटरमाइन किया था वो कितना था, 9.1 into ten raise to the power minus thirty one K G. ये चीज हम लोगों ने देखी थी। ये कहता है कि जो मास है किसका, इलेक्ट्रॉन का, वो बहुत बहुत स्मॉल क्वांटिटी है, आपको दिखाई भी दे रहा है, ऑब्वियसली बात है, ten raise to the power minus minus thirty one K G, यानी कि बहुत स्मॉल क्वांटिटी है। ये इतनी स्मॉल क्वांटिटी है कि अगर हाइड्रोजन के मास से इसको कंपेयर करवाया जाए, हाइड्रोजन के मास के one upon eighteen thirty seventh part है ये, ठीक है। हाइड्रोजन के मास के one upon eighteen thirty seventh part है किसके, हाइड्रोजन के मा-, अ, किसके, हाइड्रोजन के मा-, अ, मास से, या फिर बोल सकते हो 5.45 into ten raise to the power minus four times है इसका मास किससे, माइनस फोर, ऑब्वियस सी बात है, कम ही है, ठीक है, किससे, हाइड्रोजन के मास से। तो यहाँ पर अगर आप क्या करें, इलेक्ट्रॉन को डिफाइन भी करना चाहो तो कह सकते हो that an electron, an electron may be defined, may be defined as the, as the what? Subatomic particle, subatomic particle which carries, which carries one unit negative charge, one unit negative charge. और वो नेगेटिव चार्ज कितना था आप लोगों को पता ही है, that is 1.6 into ten raise to the power minus nineteen coulomb. हालाँकि बच्चे इससे ज्यादा था, 1.6022 into ten raise to the power minus nineteen बोलते हैं, तो जीरो टू टू आप, आपको पता है, साइ-, अ, साइंटिफिक नोटेशन वगैरह के बारे में आप ऑलरेडी कर चुके, पढ़ चुके हैं, तो ये चीज आपको पता है कि हम इसको मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। And has a mass, and has a mass कितना, 9.1 into ten raise to the power minus thirty one K G equal to, equal to one upon eighteen thirty seventh of that of what, hydrogen.
That of hydrogen atom. ठीक है, अगर अब मैं यहाँ पर इलेक्ट्रॉन के बारे में ही आगे बात करूँ तो इलेक्ट्रॉन को मैं एक एसेंशियल कॉन्स्टिट्यूएंट बोल सकती हूँ हर एक एटम का, यानी कि आपके जितने भी एटम है वहां उसमें इलेक्ट्रॉन डेफिनेटली मिलेगा ही मिलेगा। और वो जो इलेक्ट्रॉन का उनमें जो चार्ज है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का जो भी चार्ज है या उसका जो मास है वो इस, वो क्या है बच्चे, डिपेंड नहीं करता कि आपने कौन सा सब्सटेंस लिया है, उसका मास और चार्ज हमेशा क्या रहेगा, सेम रहेगा। इसी वजह से हम लोगों ने क्या देखा था डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट के अंदर कि वो जो है ना तो नेचर ऑफ गैस पर डिपेंड कर रहा था, ना ही डिपेंड कर रहा था कि आपने कैथोड और एनोड किस मटेरियल से बने हुए लिए हैं। ठीक है, इस वजह से जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन को एक फंडामेंटल, फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूएंट मान लिया गया। ठीक है, यानी कि जिस भी पार्टिकल के अंदर, एटम के अंदर, एलिमेंट के अंदर, सब्सटेंस के अंदर इलेक्ट्रॉन आप पढ़ रहे हैं, उसका मास और जो चार्ज है वो क्या है, फिक्स है। गॉट it. अब हम बात करेंगे आज, आज का जो मेन जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, डिस्कवरी। डिस्कवरी किसकी पढ़ेंगे, PROTON की। ठीक है, DISCOVERY OF PROTON के बारे में। जो DISCOVERY OF PROTON है वो भी लगभग उसी तरीके से की गई थी, वही डिस्चार्ज ट्यूब के अंदर देखा गया था PROTON के एक्सपेरिमेंट को भी, जैसे हमने किसमें किया था, कैथोड के उसमें किया था, कैथोड के एक्सपेरिमेंट में किया था। ठीक है, तो DISCOVERY OF PROTON, ठीक है, ये सबसे पहले किसने की थी, 1836 में। नाम सुना होगा 1836 में आपने ई गोल्डस्टीन ने, ई गोल्डस्टीन ने, ठीक है, उन्होंने क्या किया था इसके बारे में, उन, इन, इसकी डिस्कवरी की थी। डिस्कवरी कहाँ से की, की गई थी, जिस तरीके से कैथोड रे के, क्या की थी, डिस्कवरी की गई थी, तो वहीं से कुछ एडिशनल चीजें और निकल कर आई थी। ठीक है, तो आगे जाकर इन जो ये DISCOVERY OF PROTON है, ये इनकी रेस का नाम क्या दे दिया गया था बच्चे, कैनाल रेस। आपने थोड़ा बहुत नाम सुना होगा, इसको हम कैना, कैनाल रेस भी बोल देते हैं और एनोड रेस भी बोल देते हैं। अब काफी बच्चे सोचते हैं कि, कि जैसे कैथोड रेस था तो कैथोड से एमिट हो रही थी, अगर एनोड रे है तो एमिट से, एनोड से कुछ ऐसे ही पॉजिटिव चार्ज एमिट हो रहा होगा, बट ऐसा कुछ नहीं है। तो अब हम क्या है यहाँ पर समझेंगे कि ये DISCOVERY OF PROTON, ये एनोड रे एक्सपेरिमेंट जो है हमारा, वो कैसे डिटरमाइन हुआ, कैसे हमें PROTON के बारे में पता चला। तो सबसे पहले तो वही अरेंजमेंट हम लोग करेंगे कि हमारे पास क्या है बच्चे, एक डिस्चार्ज ट्यूब है। ठीक है, क्या है, डिस्चार्ज ट्यूब है, ट्यूब है, ठीक है, एक वैक्यूम पंप से जुड़ा हुआ है ये, गॉट it. और क्या है हमारे पास में, एक कैथोड है और एक क्या है, एनोड है। इस बार आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, लास्ट टाइम जो हमने पढ़ा था क्या कि जो आपका एनोड है, जो आपका एनोड है वो क्या था, परफोरेटेड था। परफोरेटेड आपको मैंने बता दिया जिसमें क्या हो, होल्स हो। लेकिन इस बार आपका जो एनोड है वो परफोरेटेड नहीं है, आपका जो कैथोड है वो क्या है, परफोरेटेड है।
दोबारा से बता रही हूँ मैं, इस बार जो कैथोड है वो क्या है, परफोरेटेड है। गॉट it. अब, अब इसको क्या कर दिया गया, ऑब्वियसली बात है बैटरी से क्या कर दिया गया बच्चे, कनेक्ट कर दिया गया, बैटरी से इनको कनेक्ट कर दिया दोनों को, ठीक है। और क्या है इसके अंदर, गैस है, ठीक है। क्या, क्या फिल की हुई है हम लोगों ने, गैस फिल की हुई है। अब यहाँ पर एक्चुअल में हुआ क्या था, पिछली बार क्या हुआ था, हमने जैसे इलेक्ट्रिसिटी ऑन की थी तो यहाँ से क्या हो रही थी, कैथोड रे, कैथोड रे क्या हो रही थी, निकल रही थी, कैथोड से एमिट हो रही थी और एनोड की तरफ जा रही थी। तो अरेंजमेंट तो बच्चों इस बार भी वही है, that means कि इस बार भी क्या हो रही होगी, यहाँ से कैथोड रे निकल रही होगी, हंड्रेड परसेंट निकल रही है। लेकिन साथ साथ क्या हो रहा है, यहाँ पर ये चीज देखने को मिली थी क्यों, लेकिन बाद में डिस्कवरी हुई थी, ठीक है। तो क्या देखने को मिला, अब मैंने क्या बोला कि इसके अंदर क्या है, गैस है, है ना। हालाँकि कैथोड एक्सपेरिमेंट के केस में गैस का नेचर डिपेंड नहीं कर रहा था, लेकिन अब गैस तो है। यहाँ पर जो गैस इसके अंदर फिल है, गैस के पार्टिकल्स प्रेजेंट है, गॉट it. ये क्या है, गैस के पार्टिकल्स प्रेजेंट है। यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं बहुत हाई स्पीड के साथ में आ रहे हैं, बहुत ज्यादा हाई स्पीड के साथ में आ रहे हैं और स्ट्रेटली मूव कर रहे हैं। अगर यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, electron as a particle behave कर रहे हैं, ये हम प्रॉपर्टी देख चुके हैं, है ना। क्या किया था, व्हील को उसने क्या करवा दिया था, मूव करा दिया, यानी कि मैकेनिकल वर्क वो कर रहा है। तो यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन क्या है, मूव कर रहा है, वो क्या करेगा, इन पार्टिकल से स्ट्राइक कर सकता है, है ना। तो वो क्या करेगा, इन पार्टिकल से स्ट्राइक करेगा और इनको आयोनाइज कर देगा। क्या कर देगा, इनको आयोनाइज कर देगा। और अगर आयोनाइज कर देगा, खुद देखिए कैथोड के ऊपर क्या है, नेगेटिव चार्ज, एनोड के ऊपर क्या है, पॉजिटिव चार्ज। यहाँ से इसने क्या कर दिया, इसको आयोनाइज कर दिया। एटम है ना, क्या है, गैस का एटम। एटम क्या होगा, पॉजिटिवली और नेगेटिवली चार्ज होगा। हालाँकि ये चीज पता नहीं थी, लेकिन ये चीज टूटी, ठीक है, यही चीज तो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो यहाँ से क्या हुआ, आयनाइज हुआ, तो यहाँ से कुछ पॉजिटिव पार्टिकल्स किस तरफ हुए, आने लगे, इस तरफ आने लगे, क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव प्लेट थी तो कैथोड की तरफ आने लगे। दोबारा सुनिएगा बच्चे, ये जो आइडिया था वो यहीं से आया कि आ, आ, क्या यहाँ पर कोई पॉजिटिव चार्ज भी है या नहीं। ये आइडिया कहाँ से आया होगा, क्योंकि हमें ये पता था कि जो एटम होता है वो क्या होता है, न्यूट्रल इन नेचर होता है, ठीक है। अगर किसी एटम के अंदर नेगेटिव चार्ज मिला तो वहाँ पर डेफिनेटली कोई पॉजिटिव चार्ज भी होगा, क्योंकि तभी वो क्या होगा, न्यूट्रल होगा, ठीक है। तो यहाँ से वो आइडिया आया था। तो ऐसे ही क्या है, ये नेचर ऑफ गैस, यहाँ पर जो गैस के जो पार्टिकल थे इनसे क्या हो रहा था, इलेक्ट्रॉन स्ट्राइक हो रहे थे और इनको आयनाइज कर दिया, इनको तोड़ दिया। टूटेंगे तो क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज दोनों में टूटेगा, गॉट it. तो यहाँ से जो पॉजिटिव चार्ज वाले जो एटम्स, सॉरी आयन थे, पॉजिटिवली चार्ज जो आयन थे वो किस तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, कैथोड की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, और नेगेटिवली चार्ज किधर जाते रहे, आ रहे हैं, इस पॉजिटिव प्लेट जो है किसकी, एनोड की, उस तरफ जा रहे हैं।
समझ में आ रही बात कि यहाँ पर दोबारा सुनिएगा, मैं दोबारा बता रही हूँ, यहाँ पर गैस के पार्टिकल से कौन स्ट्राइक कर रहे हैं? स्पीडली जो इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे थे वो आकर स्ट्राइक कर रहे हैं। स्ट्राइक करने से ये टूट गया, आयनाइज हो गया, जिससे जो पॉजिटिव पार्टिकल आयन थे वो किस तरफ अट्रैक्ट हो गए? कैथोड की तरफ अट्रैक्ट हो गए। और यहाँ से जो क्या थे, परफोरेटेड था, परफोरेटेड था, तो यहाँ से क्या हुआ होगा बच्चे कि जो पॉजिटिव पार्टिकल्स इधर आए, उन्होंने यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया। इलेक्ट्रिक फील्ड में क्या था, इधर नेगेटिवली चार्ज प्लेट थी, इधर क्या थी, पॉजिटिवली प्लेट चार्ज थी। कुछ भी लगा लीजिए, चाहे इसको नेगेटिव बोल दीजिए चाहे इसको पॉजिटिव बोल दीजिए। तो ये क्या थे, पॉजिटिवली चार्ज जो आयंस यहाँ से आए वो इस प्लेट की तरफ अट्रैक्ट हो गए और यहाँ से आइडिया लगाया कि यहाँ पर कुछ पॉजिटिवली चार्ज आयन भी प्रेजेंट है, जैसे इलेक्ट्रॉन यहाँ पर as a negatively charge ion की तरह प्रेजेंट था। तो इस तरीके से इन चीजों जो यहाँ से इस पॉजिटिव आयन, तो यहाँ से इस रे को मैं क्या बोलूंगी, पॉजिटिव रे बोलूंगी बच्चे, ठीक है। याद रखिएगा यहाँ से PROTON रिलीज नहीं हुए, इसका नाम बाद में PROTON पड़ा था, वो क्यों पड़ा था वो मैं बताऊंगी। यहाँ से आप क्या बोलेंगे हमेशा कि एक पॉजिटिव आयन की रेज थी, वो कैथोड की तरफ क्या कर रही थी, मूव कर रही थी, इसलिए हम इसको पॉजिटिव रे भी बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं बच्चे, कैनाल रेज भी बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, एनोड रेज भी बोलते हैं। अब बच-, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि एनोड रे क्यों बोला जाता है। शुरू में अगर किसी से नॉर्मली पूछेंगे कि कैथोड रे तो ऐसा होता है, एनोड रे का मतलब क्या हुआ, वो सोचेगा कि एनोड से आया, बट ऐसा नहीं है। हमें लगता ऐसा है कि वो एनोड की तरफ से आया है, बट कहां से हुआ है अब आपको क्लियर हो गया होगा कि गैस के जो पार्टिकल्स थे वो आयनाइज हुए थे, ठीक है। तो यहां से हमें लग रहा है कि एनोड की तरफ से, एनोड हमें यहां से क्या लग रहा है कि एनोड से कैथोड की तरफ आ रहा है, that's why इनको क्या बोला जाता है, एनोड रेज।
ये जो आपकी ट्यूब है ये क्या है, कैनाल रेस ट्यूब बोलते हैं हम इसको। इसके अंदर क्या है, दो चैम्बर्स हैं। एक चैम्बर के अंदर आपका क्या है, परफोरेटेड मेटालिक डिस्क है, जिसके, जिसको आप क्या बोलते हैं, कैथोड बोलते हैं। और जो दूसरी डिस्क वो कौन सी है, एनोड। कैथोड पे आपको पता है नेगेटिव चार्ज होता है, एनोड पर क्या होता है बच्चे, पॉजिटिव चार्ज होता है। और क्या है गैस, और क्या है ट्यूब के अंदर रेजिडुअल गैस मॉलिक्यूल्स हैं जो आपने गैस फिल की थी, और इसको क्या किया गया है, एक हाई वोल्टेज से कनेक्ट किया गया है। तो जैसे ही ये हाई वोल्टेज से कनेक्ट होता है तो यहाँ से क्या होगी, कैथोड रेज निकलेंगी जो क्या करेंगे, स्ट्राइक करेगी गैस मॉलिक्यूल से और नॉकआउट कर देगी इलेक्ट्रॉन को, और जो पॉजिटिव आयन होंगे वो कैथोड की तरफ क्या होंगे, अट्रैक्ट होना शुरू हो जाएंगे। एज जो आपकी कैथोड है परफोरेटेड है तो वो पॉजिटिव आयन्स क्या हो जाएंगे, इसमें से बाहर की तरफ आना शुरू हो जाएंगे।
जैसा आपको अच्छे से इसमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। पॉजिटिव चार्ज जो है वो क्या हो रहा है, कैथोड की तरफ अट्रैक्ट हो रही हैं। गॉट it. तो इस तरीके से क्या निकाल बनाई गई थी कैनाल, अब यहाँ से निकली थी, that's why इनको हम कैथोड रे या कैनाल रेज भी क्या है, सॉरी एनोड रेज भी बोलते हैं कि एनोड में से की तरफ से आती हुई नजर आ रही है। तो इस तरीके से क्या कर रहे हैं, रेज को कैनाल रेज भी बोलते हैं। यहाँ से क्या हो रहा है, कैथोड रेज निकल रहे हैं और इसमें से नॉकआउट हो रहे हैं। डब्ल्यू वीन आए बाद में, डब्ल्यू वी ने क्या किया था, इनके नेचर के बारे में हम लोगों को बताया था। उन्होंने परफोरेटेड मेटालिक डिस्क को चेंज करके एक होल वाली सर्कुलर डिस्क को लगाया। अब यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन नॉकआउट होने के बाद में जो पॉजिटिव आयन इसमें से आ रहे थे, स्ट्रेट पाथ से आ रहे थे, फिर उन्होंने इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दी। इलेक्ट्रिक फील्ड में एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव प्लेट। तो क्या हुआ, ये जो पॉजिटिव आयन थे ये नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरफ क्या होना शुरू हो गए बच्चे, अट्रैक्ट होना शुरू हो गए। जिस तरीके से अट्रैक्ट हो रहे थे तो यहाँ से यही ये आइडिया लगाया गया कि ये जो आयन्स हैं इनके ऊपर क्या चार्ज रहा होगा, पॉजिटिव चार्ज रहा होगा
बोला जाता है। अब अगर इन एनोड रेज की करेक्टरिस्टिक्स की बात की जाए, क्या बात की जाए, इनकी करेक्टरिस्टिक्स की बात की जाए तो सारी करेक्टरिस्टिक्स वही थी जो किसकी किसकी ऑब्टेन हुई थी, हमें इलेक्ट्रॉन की ऑब्टेन हुई थी। जैसे कि क्या बोल सकते हैं कि ये एक स्ट्रेट क्या थे, स्ट्रेट पाथ को फॉलो करती है। वो कैसे देखा था हम लोगों ने, यहाँ पर जो रेस जा रही थी उसके क्या कर दिया था, रास्ते में एक ऑब्जेक्ट लगाया था जिसकी क्या मिली थी हमें, शेडो मिली थी, जिसे हम कहते हैं कि जो रेस है वो क्या कर रही है, एक स्ट्रेट पाथ को फॉलो कर रही है। गॉट it. ऐसे ही क्या किया गया, electric field, electric field as well as magnetic field लगाकर देखे गए तो यहाँ पर क्या हुआ, ये जो रेस थे, ये जो पार्टिकल्स थे, ये क्या हो गए, अट्रैक्ट हो गए, अट्रैक्ट टुवर्ड्स, यहाँ पर किस, किधर, नेगेटिव प्लेट, नेगेटिव प्लेट की तरफ। ऑब्वियसली बात है उन पर पॉजिटिव चार्ज था तो नेगेटिव प्लेट की तरफ क्या होंगे, अट्रैक्ट होंगे। जस्ट लाइक कैथोड रेज, जैसे हमने कैथोड रेज में पढ़ा था बच्चे, वैसे ही ये क्या कर रहे थे, व्हील को क्या कर रहे थे, रोटेट कर रहे थे, रोटेट व्हील। That means ये भी क्या रखते हैं, पार्टिकल नेचर रखते हैं। क्या रखते हैं, मैकेनिकल वर्क कर रहे थे तो that means के पार्टिकल नेचर रखते हैं। ऐसे ही क्या निकाला गया था, इनका भी चार्ज मास रेशियो निकाला गया था, ठीक है। लेकिन इस केस में जो चार्ज मास रेशियो निकल के आया था वो क्या था, स्मॉलर, स्मॉल था, किससे, इलेक्ट्रॉन से। क्या तो मैं यहाँ से कह सकती हूँ that charge mass ratio, charge mass ratio is smaller than, Smaller than electrons. तो इलेक्ट्रॉन्स से क्या था बच्चे? स्मॉल था, स्मॉल था, ठीक है। अच्छा, एक और इसमें, अ, मेन चीज थी कि जो आपका देखो इलेक्ट्रॉन और कहते हैं या फिर कैथोड रेज के केस में आप कह रहे थे कि जो आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो ना तो नेचर ऑफ गैस पर डिपेंड कर रहा था, ना ही कैथोड और एनोड की मटेरियल पर डिपेंड कर रहा था। लेकिन इस केस में दोबारा सुनिएगा, इस केस में जो आप यानी कि मैं बोलूंगी anode rays, anode rays depends on the nature of gas. बहुत अच्छे से याद रखिएगा, बाकी तो सारी प्रॉपर्टी मैच करती है बट ये प्रॉपर्टी मैच नहीं करती। यहां पर मैं कहूंगी कि जो एनोड रेज है वो डिपेंड करती है नेचर ऑफ गैस पे। अब सुनिएगा क्यों करती है। यहां पर हुआ क्या था, यहां पर गैस के पार्टिकल्स थे वो डिसोसिएट हुए, आयनाइज हुए और उन्होंने क्या किया, इलेक्ट्रॉन, ऑब्वियसली बात है पॉजिटिव, पॉजिटिव आयन रिलीज हुआ, पॉजिटिव आयन, पॉजिटिव आयन कब रिलीज होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों टूटे होंगे। तो आपका यहां पर कौन सी गैस है, कौन सा एलिमेंट, कौन सा एटम प्रेजेंट है। आपके जो एटम होते हैं उनकी एफिशिएंसी डिफरेंट डिफरेंट होती है, कोई एक इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है, कोई दो करता है। इलेक्ट्रॉन रिलीज जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उतना ही पॉजिटिव चार्ज भी आएगा। Got it? तो इस तरीके से डिपेंड करता है कि कौन से आपने गैस ली है, कितनी आसानी से वो इलेक्ट्रॉन रिलीज कर पा रहा है या पॉजिटिव चार्ज जनरेट कर पा रहा है और कि-, या फिर कितने, कितने ज्यादा कर पा रहा है, एक इलेक्ट्रॉन कर रहा है, दो इलेक्ट्रॉन कर रहा है। तो इस वजह से यहां पर जो आपकी एनोड रेज है वो किस पर डिपेंड करती है, नेचर ऑफ गैस पर डिपेंड करती है। तो उस जो हमारी कैथोड रेज थी उसमें जो इलेक्ट्रॉन था उसका हमने क्या निकाला था, ई बाई एम, यानी कि चार्ज मास रेशियो निकाला था। वो कितना मिला था हमें, 1.75 और 1.76 भी बोल सकते हो आप, into ten to the power 11 coulomb पर केजी निकला था। Got it. लेकिन इस केस में यानी कि जब आप किसकी बात कर रहे हो, एनोड रेज की बात कर रहे हो, तो जो पॉजिटिव आयंस थे उनका जो चार्ज मास रेशियो निकल के आया वो है 9.58 into ten to the power 7 coulomb पर केजी निकल के आया। तो आपको यहां से दिख भी रहा है कि इसकी वैल्यू क्या है, कम है, किसके कंपैरिजन में, इलेक्ट्रॉन के कंपैरिजन में। और उसी तरीके से क्या किया गया, जिस तरीके से कैथोड रे को इंप्लाई किया गया था, यहां पर चार्ज भी निकाला गया। ठीक है, इस PROTON के ऊपर जो चार्ज निकाला गया, चार्ज, मैं यहां पर PROTON अभी भी नहीं बोलूंगी, क्या बोलूंगी, जो पॉजिटिव आयन थे उनके ऊपर जो चार्ज निकाला गया था वो बच्चे कितना निकला था, 1.6022 into ten to the power 19, ठीक है, coulomb, sorry minus, minus nineteen, ठीक है, इतना क्या निकल के आया था, चार्ज निकल के आया। तो चार्ज निकल गया था, हमारे पास चार्ज बाय मास रेशियो है, तो यहां से क्या निकाल सकते हैं, मास निकाल सकते हैं। ठीक है, तो मास कैसे निकलेगा, ई अपॉन में ई बाई M, तो ये क्या हो जाएगा, एम ऊपर, ई से ई क्या हो जाता है, कैंसिल हो जाता है। तो पिछले केस में देखिए, पिछले केस में क्या था कि जो ई की जो वैल्यू थी वो ज्यादा थी, यानी कि नीचे बड़ी वैल्यू थी तो मास क्या आया, कम आया। इस बार क्या है, ये वाली वैल्यू छोटी है, छोटी वैल्यू नीचे होगी तो ओवरऑल वैल्यू क्या आएगी, बड़ी आएगी। यानी कि जो PROTON का मास होता है वो क्या होता है, ज्यादा होता है एज कंपेयर टू इलेक्ट्रॉन। तो इसको अगर मैं डिवाइड करती हूँ क्या आ जाएगा यहाँ से, नाइन पॉइंट ई है one point six zero two two into ten raise to the power minus nineteen, ठीक है, डिवाइडेड बाय क्या आ जाएगा यहाँ से nine point five eight into ten raise to the power seven, ठीक है। ऊपर यूनिट इसकी क्या रहेगी, कूलम रहेगी, इसकी क्या रहेगी, कूलम पर केजी। तो कूलम से कूलम क्या हो गया, कैंसिल हो गया। तो यहाँ से जब आप मास कंक्लूड करेंगे तो वैल्यू आएगी one point six seven into ten raise to the power, ten raise to the power minus twenty seven KG. तो ऑब्वियस सी बात है कि हमारे पास इलेक्ट्रॉन का मास माइनस थर्टी वन पे जा रहा था, यहाँ पर क्या आ रहा है, माइनस ट्वेंटी सेवन। अगर इसके मास को मैं क्या करूँ, हाइड्रोजन के मास से है, पॉजिटिव आयन का जो मास आया है वो आया है 1837 टाइम्स किसके, इलेक्ट्रॉन के, ठीक है, eighteen, 1837 टाइम्स ऑफ इलेक्ट्रॉन के आया है इ-, इतना, ठीक है। और अगर इलेक्ट्रॉन की बात की जाए तो वो क्या था, one upon eighteen thirty seven time of hydrogen था, या फिर इसको उल्टा लिख सकती हूँ that hydrogen का जो मास था वो भी कितना था, 1837 टाइम ऑफ क्या था, इलेक्ट्रॉन था, ठीक है। ये थोड़ा सा करेक्शन कीजिएगा, वो डेफिनेशन के अकॉर्डिंग, अ, डेफि-, मुझे थोड़ा सा लगा कि मैंने शायद थोड़ा गड़बड़ कर दिया। सो यहाँ पर दोबारा देखिएगा कि जो पॉज-, पॉजिटिव आयन आए थे आपके, उनका जो मास था वो क्या था, 1837 टाइम ऑफ इलेक्ट्रॉन था, ठीक है। और जो इलेक्ट्रॉन का जो मास था वो कितना था, one upon eighteen thirty seven, या हाइड्रोजन का मास क्या था, 1837 टाइम ऑफ इलेक्ट्रॉन था। अब तो यहाँ से ये वाली क्वांटिटी, वाली क्वांटिटी, ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, तो यहाँ से हम कहेंगे कि जो पॉजिटिव आयंस आए थे इनका जो मास था वो क्या था, हाइड्रोजन के मास के इक्वल था, ठीक है। क्या था, हाइड्रोजन के मास के इक्वल था। तो अब यहाँ पर हम मान के चलते हैं कि जो पॉजिटिव आयन निकल के आएँगे उनका जो मास था, वो मास है वो किसके इक्वल है, PROTON के मास के, वन PROTON के मास के इक्वल है। गॉट it. आती है कि इनको PROTON क्यों बोला जाता है, ठीक है, इनको PROTON क्यों बोला जाता है, क्योंकि इसका जो मास था, ध्यान से सुनिएगा, that this mass अगर is practically equal to that of the hydrogen atom, ठीक है, लगभग क्या था, हाइड्रोजन एटम के, अ, इक्वल था and is regarded as one unit mass.
दोबारा सुनिएगा क्या बोला गया। The mass, देखो पिछ, पिछले केस में क्या था, जो इलेक्ट्रॉन का मास क्या था, one upon eighteen thirty seven part of hydrogen था। अगर इसको प्रैक्टिकली देखा जाए तो बहुत छोटी से छोटी क्वांटिटी है, तो इसको हम क्या कर देते हैं, इस मास को नेग्लेक्ट कर देते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं PROTON के मास को हाइड्रोजन के मास से इक्वेट करूँ तो अगर प्रैक्टिकली बात चल रही है बच्चे, प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो इनका जो मास है वो नियरली, यानी कि इससे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, इस क्वांटिटी से बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो प्रैक्टिकली क्या आता है, नियरली इक्वल आता है, तो इसलिए इसको यूनिट मास कंसीडर कर लिया जाता है, यानी कि equal to mass of hydrogen के। अब हाइड्रोजन के, हाइड्रोजन का मास, अब हाइड्रोजन के इक्वल मान लिया तो हाइड्रोजन के अंदर तो क्या होता है, एटॉमिक नंबर क्या होता है, वन, तो एक इलेक्ट्रॉन है तो नेगेटिव पॉजिटिव पार्ट वाला भी कितना मिलेगा, PROTON। तो सिर्फ एक, यानी कि यूनिट है ना, सिर्फ एक के, एक के लिए वो मास था उसका, ठीक है। तो यानी कि हाइड्रोजन में क्या, क्या कहा जाता है, एक इलेक्ट्रॉन है तो एक ही क्या मिलेगा, PROTON, और इसी के मास के ही इक्वल आ गया, that's why क्या माना जाता है, इसको PROTON कहा गया, ठीक है। तो आगे से हम क्या पढ़ते हैं, PROTON, इसको क्या बोलते हैं, इनको हम प्रोटॉन्स बोलने लगे, पॉजिटिवली चार्ज आयन को PROTON बोलने लगे। लेकिन अगर आप हाइड्रोजन के अलावा कोई और गैस फिल करते हैं उस एनोड रेज ट्यूब के अंदर, ठीक है, तो क्या होगा, तो नंबर अब डिपेंड करता है ना कि आपने कोई और गैस ले ली, उस गैस के अंदर क्या होंगे, डिफरेंट प्रोटॉन्स होंगे, क्योंकि एक PROTON वाला तो सिर्फ हमारे पास क्या है, हाइड्रोजन ही है, बाकी होंगे लाइक हीलियम है तो उसके अंदर दो PROTON है, तो क्या करना पड़ेगा, इस यूनिट मास को उससे मल्टीप्लाई कराना पड़ेगा और नंबर ऑफ PROTON को भी उससे मल्टीप्लाई, यानी कि दो है तो टू इंटू PROTON हो जाएगा। तो इस तरीके से इन पॉजिटिव आयन को भी PROTON बोला गया। तो अगर आप PROTON को डिफाइन करो तो कह सकते हैं that a PROTON is a PROTON is a sub atomic particle. Obviously बात है, क्या है, सब एटॉमिक पार्टिकल, ठीक है, which carries, which carries one unit positive charge, one unit positive charge. Charge कितना था बच्चे, इतना था, one point six zero two two into ten raise to the power minus nineteen coulomb था, right. And has a mass, and has a mass, mass कितना था बच्चे, मास था one point six seven into ten raise to the power minus twenty seven K G, got it, equal to that of, equal to that of, equal to that of an atom Equal to that of an atom of hydrogen. So इसके बाद में जो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक रहा है वो रहेगा वो है discovery of, discovery of radioactivity. Radioactivity, discovery of radioactivity से आप क्या समझते हैं, पहली बात तो यह आती है, ठीक है। अ, अगर मैं RADIOACTIVITY की बात करें तो ये क्या बताता है, इलेक्ट्रिकल नेचर, मतलब एक तरीके से, अ, RADIOACTIVITY जो है ये हमें बताती है एक और एविडेंस है एक तरीके से कि मैटर क्या रखता है, इलेक्ट्रिकल नेचर रखता है। अभी तक हमने इलेक्ट-, क्या देखा था, PROTON के बारे में पढ़ा था, ठीक है, और किसके बारे में पढ़ा, इलेक्ट्रॉन के बारे में पढ़ा। तो ये भी जो है DISCOVERY OF RADIOACTIVITY, ये भी मुझे क्या बताता है कि जो मैटर होता है वो क्या होता है, अ, इलेक्ट्रिकल नेचर रखता है अपने अंदर। गॉट, गॉट इट। तो अब अगर मैं कहूँ जो फिनोमिना आया किसका, RADIOACTIVITY का, वो कहाँ से आया, तो इसके पीछे क्या है, एक छोटी सी स्टोरी है। वो छोटी सी स्टोरी क्या है, जो 1896 की बात है भाई, 1896 में कौन आए थे, हेनरी आए थे, ठीक है, हेनरी बैकरल आए थे, हेनरी बैकरल आए थे। इन्होंने क्या किया, वो अपनी लैब में कुछ काम कर रहे थे, जो काम कर रहे थे वो किसके ऊपर कर रहे थे बच्चे, यूरेनियम के सॉल्ट के ऊपर कर रहे थे, ठीक है। यूरेनियम क्या है, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, ठीक है। यूरेनियम का जो सॉल्ट है उसके ऊपर क्या कर रहे थे, काम कर रहे थे। और काम करने के बाद उन्होंने यूरेनियम को के सॉल्ट को एक ब्लैक पेपर में क्या कर दिया, रैप कर दिया और उसको अपने ड्रॉअर में रख दिया। जब जो उन्होंने वो जो ब्लैक पेपर के अंदर जो सॉल्ट था वो ड्रॉअर के अंदर एक फोटोग्राफिक प्लेट रखी हुई थी, उसके ऊपर रख दिया। तो बाद में कुछ टाइम के बाद में उन्होंने जैसे ही अपनी वो जो, अ, दोबारा से वो फोटोग्राफ, उन्होंने फिर जो जैसे फोटोग्राफिक प्लेट को ऑब्जर्व किया तो वो फोटोग्राफिक जो प्लेट थी वो क्या हो गई, ब्लैक हो गई। तो वो तो वो क्या हो गए, काफी हैरान हो गए क्योंकि जो फोटोग्राफिक प्लेट थी वो ब्लैक किस वजह से हुई, कोई तो रीजन रहा होगा, क्योंकि वहाँ पर कोई भी सनलाइट नहीं आई थी जिस वजह से वो क्या हुआ होगा, डिस्ट्रॉय हुआ होगा, ठीक है। आप लोगों ने पढ़ा होगा जो फोटोग्राफिक प्लेट है वो किस वजह से बनती है, आपकी सिल्वर क्लोराइड और ब्रोमाइड के, आ, के वजह से बनती है, ठीक है, उन, उन, उनसे बनती है। तो वो अगर उस पर सनलाइट पड़ती है तो वो ब्लैकिश हो जाता है, ठीक है, यानी कि एक तरीके से लाइट अगर उन पर गिरती है तो वो ब्लैकिश कलर का हो जाता है। तो ड्रॉर के अंदर तो कोई सनलाइट वगैरह आई नहीं तो वो ब्लैक कैसे हुआ? तो उन, उनको ये लगा कि जो यूरेनियम का जो सॉल्ट ब्लैक पेपर में था उस सॉल्ट ने उस पेपर को पेनिट्रेट कर दिया और फोटोग्राफिक प्लेट पर जाकर रिएक्ट कर गया, ठीक है। और वो जो उस फोटोग्राफिक प्लेट पर जाकर रिएक्ट किया, ठीक है, तो एक तरीके से एक ल्यूमिनस सब्सटेंस की तरह क्या किया उसने, काम किया, जैसे कि एक जिंक सल्फाइड काम करता है, ठीक है, ल्यूमिनस सब्सटेंस की तरह काम किया जैसे कि एक जिंक सल्फाइड करता है। तो यहाँ से उन, उनको क्या आया था, इस RADIOACTIVITY का आइडिया आया था। तो अगर RADIOACTIVITY को डिफाइन करूँ तो मैं यहाँ से कह सकती हूँ the phenomenon, the phenomenon of spontaneous, Spontaneous emission of active radiations of active radiations by certain elements certain elements is called radioactivity. Radioactivity. ठीक है, एक फिनोमिना ऑफ स्पॉन्टेनियस एमिशन, यानी कि जैसे ही वो जो आपका जो उनका यूरेनियम का सॉल्ट फोटोग्राफिक प्लेट के कांटेक्ट में आया, उन्होंने क्या कर दिया, कुछ रेडिएशन जनरेट की और जनरेट कर दी, तो इस तरीके की जो रेडिएशन जो जनरेट कर रहे, जनरेट हो रही है बाय एनी एलिमेंट, ठीक है, इस such type of, uh, radiation generated by an element is known as radioactivity. तो अभी ये जो RADIOACTIVITY यानी कि इस तरीके की जो सर्टेन रेज जो रिलीज हो रही थी उसके नेचर को जानने के लिए उन्होंने क्या किया, ऐसी रेज के ऊपर इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करके देखा। पहली बात, जो एलिमेंट्स क्या करते हैं बच्चे, एमिट करते हैं, एलिमेंट्स विच एमिट रेडियो एक्टिव, ठीक है, RADIOACTIVITY known as radioactive elements, radioactive elements. तो जो इस तरीके के RADIOACTIVITY शो करते हैं तो ऐसे एलिमेंट को क्या कहा जाता है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट बोला जाता है। तो या इस वजह से जो यूरेनियम वगैरह होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा पीरियोडिक टेबल के जो नीचे वाला टाइप, नीचे की तरफ जैसे प्लूटोनियम वगैरह हो गए, तो उनको हम क्या बोलते हैं, रेडियो एक्टिव एलिमेंट बोलते हैं। तो उन्होंने किस तरीके का एक्सपेरिमेंट किया, तो उन्होंने क्या किया बच्चे, उन्होंने एक क्या लिया, लेड बॉक्स लिया। लेड बॉक्स समझते हैं आप लोग, शीशे का, ठीक है, इस तरीके का क्या लिया, एक लेड बॉक्स लिया और उन्होंने यहाँ सेंटर में एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस रख दिया, ठीक है, क्या रख दिया, ये क्या है, एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस। तो लेड बॉक्स क्यों लिया, ताकि ये क्या है, अगर किसी मेटल का लेते तो उसके साथ में क्या कर लेते, ये रिएक्शन कर जाता, अब ये शीशे का है तो इसके साथ में कोई रिएक्शन नहीं करेगा। इस तरीके से बंद है ताकि जो रेडिएशन है वो इस तरफ से ही निकले, पीछे की तरफ या लेफ्ट और राइट में ना जाए, इस वजह से, ठीक है। अब उन्होंने क्या किया बच्चे, यहाँ पर एक लेड शीट होल लगा दिया, ठीक है, यहाँ पर एक शीट लगा दी उन्होंने और एक होल कर दिया ताकि यहाँ से देखो रेड रेज आएँगी, ठीक है, रेज आएँगी तो रेज तो ऐसे ही फैलेंगी, यहाँ से ऐसे ऐसे इस तरीके से क्या होंगी, रेज जा रही होंगी, तो होल से क्या होगा, वो बिल्कुल स्ट्रेट पाथ में जा रही होंगी, ठीक है। और आगे इन्होंने क्या लगा दी, एक स्क्रीन लगा दी, ठीक है, एक स्क्रीन लगा दी, स्क्रीन फॉर ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्व करने के लिए, ठीक है, या फिर, अ, स्क्रीन की जगह फोटोग्राफिक प्लेट लगा सकते हैं, क्योंकि फोटोग्राफिक प्लेट में क्या कर दिया था इसने, एक ब्लैक स्पॉट छोड़ दिया था, ठीक है, एक फोटोग्राफिक प्लेट लगा दी। ये अभी होल का क्या काम था कि जो रेज यहाँ से निकल रही है वो क्या चली जाए, यहाँ से बिल्कुल सीधी चली जाए, ठीक है। लेड की ही यहाँ पर शीट लगाई, कभी कहो कि मैम दूसरी अगर चीज की लगा दी तो फिर इसको डिस्ट्रॉय तो नहीं करेगा, लेड की ही शीट लगा दी यहाँ से होल में से। अब क्या होगी, ये रेज बिल्कुल सीधी जा रही थी, ठीक है, बिल्कुल सीधी जा रही थी। अब इन्होंने क्या किया बच्चे, यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया, ठीक है, यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया, इधर मान लीजिए नेगेटिव प्लेट लगा दी और इधर क्या लगा दी, पॉजिटिव प्लेट लगा दी, पॉजिटिव प्लेट, ठीक है। तो अब क्या हुआ, इस रेज में से कुछ रेज निकली और वो क्या हो गई, इस पॉजिटिव प्लेट की तरफ अट्रैक्ट हो गई। कुछ रेज निकली वो इस नेगेटिव प्लेट की तरफ अट्रैक्ट हो गई और इस तरीके से स्पॉट किया इन्होंने, ठीक है। कुछ रेज आई वो ना तो नेगेटिव की, अ, अट्रैक्ट हुई ना पॉजिटिव की तरफ और बिल्कुल सीधी चली गई। तो यहाँ से ऑब्जर्वेशन क्या निकली, तो ऐसी प्लेट्स या फिर ऐसे, अ, क्या बोल सकते हैं, ऐसी रेज विच आर डिफ्लेक्टेड, ठीक है। यहाँ से देखो ये जो रेज थी वो डिफ्लेक्ट हुई टुवर्ड्स नेगेटिव चार्ज। तो फर्स्ट मैं क्या बोलूँगी, the rays, the rays which deflected, which deflected towards negative charge. अब नेगेटिव की तरफ कैसे जाएँगे, किसी कोई भी रे नेगेटिव चार्ज की तरफ कब जाएँगे, जब उसके ऊपर क्या हो, पॉजिटिव चार्ज हो, है ना, क्या हो उनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज हो। कंटेन पॉजिटिव, क्या कहेंगे, positively charge particle, positively charge particle, यानी कि यहाँ से जो रेज थी जो नेगेटिवली, नेगेटिव चार्ज की तरफ अट्रैक्ट हुई, दैट मीन्स कि वो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल को कंटेन करता है। अगर वो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल, तो इस तरीके की रेज, तो इन रेज को इन्होंने क्या कर दिया बच्चे, कुछ नाम दिया और वो रेज क्या थी, अल्फा रेज। क्या थी, अल्फा रेज, यानी कि ऐसी रेज जिनके ऊपर क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है, जो क्या रखती है, पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि पॉजिटिव पार्टिकल है तो पॉजिटिव चार्ज, देखो नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट हुई तो खुद पर क्या हुआ, पॉजिटिव चार्ज। तो ऐसी रेज जिन पर क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, वो क्या कहलाती है, अल्फा रेज, ठीक है। अल्फा रेज को डिनो, अल्फा को डिनोट करते हैं इस सिंबल से। ऐसे ही दूसरा, दूसरी क्या हुई, पॉजिटिव प्लेट की तरफ अट्रैक्ट हुई, तो मैं यहाँ पर क्या कहूँगी, the rays which deflected, the rays which deflected towards positive charge क्या करता होगा, contain negative charge particle, negative charge particle, got it. तो ऑब्वियसली बात है, अगर पॉजिटिव की तरफ गई तो खुद के ऊपर क्या रहा होगा, नेगेटिव चार्ज रहा होगा। तो जो ऐसी रेज थी उनको क्या कहा गया, बीटा रेज, उनको क्या कहा गया, बीटा रेज। इसको हम डिनोट करते हैं ऐसे बी, और इसका ये जो डंडा है बच्चे वो क्या होगा, थोड़ा सा लंबा होगा। बीटा को हम इस तरीके से डिनोट करते हैं। थर्ड वन, थर्ड वन क्या हुई, जो ना तो पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट हुई ना तो नेगेटिव की तरफ डिफ्लेक्ट हुई, दैट मीन्स उसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं है। The ray, the rays which neither deflected towards positive charge nor negative charge are neutral by nature. तो वो बाय नेचर क्या है बच्चे? न्यूट्रल है। तो ऐसी जो रेज है उनको कहा जाता है गामा रेज। क्या कहा जाता है? गामा रेज। और गामा को इस तरीके से, इस सिंबल से क्या करते हैं हम लोग? डिनोट करते हैं। तो जो रेडियो एक्टिव रेज होती है वो तीन तरीके के चार्ज कंटेन करती है, पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज और न्यूट्रल होती है। तो पॉजिटिव चार्ज वाले को अल्फा रेज, नेगेटिव वाले को बीटा रेज और जो न्यूट्रल होती है उनको क्या कहते हैं हम? गामा रेज। तो आगे से अगर आपको कोई अल्फा रेज, बीटा रेज और गामा रेज डायरेक्ट बोलता है तो आपको ये समझ में ऑटोमेटिकली अंडरस्टूड होना चाहिए कि वो सेल्फ क्या करती होंगी, कैसा चार्ज कंटेन करती होंगी। ठीक है, तो बच्चे यहाँ पर आज के लेक्चर में हम लोगों ने क्या पढ़ा था? डिस्कवरी ऑफ PROTON के बारे में पढ़ा था। तो अब तक हम इस यूनिट में क्या पढ़ चुके हैं? इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी कर चुके हैं, PROTON की डिस्कवरी के बारे में पढ़ चुके हैं और रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स में जो रेज होती है उनके ऊपर क्या चार्ज होता है वो हम लोग पढ़ चुके हैं। तो इलेक्ट्रॉन PROTON की डिस्कवरी के बाद में हम लोग क्या पढ़ेंगे कि एक एटम के अंदर ये इलेक्ट्रॉन और PROTON किस तरीके से अरेंज होते हैं। ठीक है, सो नेक्स्ट लेक्चर में हम यही पढ़ेंगे। टिल then पढ़ते रहिए, अपना ध्यान रखिए। Thank you so much.